नमस्कार दोस्तों, viewer's review में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे ऐसी एक gujarati movie के बारे में जो एक फैमिली एंटरटेनर होने के साथ-साथ हमें कुछ अच्छी और नई प्रेरणा भी देती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं hurry om hurry के बारे में। और ये मूवी कैसी है और इस मूवी का प्लॉट किस अमेरिकन मूवी से उठाया गया है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम hurry om hurry movie के बारे में मेरा रिव्यू। सबसे पहले बात करते हैं इस फिल्म की स्टोरी के बारे में। ओम और विनी दोनों बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, पर उनकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ तब आता है जब विनी ओम से शादी करने का प्रस्ताव रखती है और ओम उसे मान भी लेता है। और उसके बाद उन दोनों की ज़िंदगी में कुछ रुकावटें आ जाती हैं और इसी वजह से वो दोनों एक दूसरे से शादी करने वाला जो फैसला होता है उस पर रिग्रेट करने लगते हैं। तभी इस फिल्म में एंट्री होती है siddharth randeria जी की एज ए गॉड, जो ओम को एक सुझाव देते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी को फिर से रीसेट कर सकते हैं और इसके बाद उनकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आएगा, इसके लिए आपको मूवी देखनी पड़ेगी। अब इस फिल्म का प्लॉट थोड़ा बहुत अमेरिकन फिल्म ब्रूस ऑलमाइटी से उठाया गया है। हालांकि इसमें किरदार और स्क्रीन प्ले थोड़ा बहुत चेंज किया गया है, इसीलिए इस फिल्म में हमारी दिलचस्पी बनी रहती है। अब बात करते हैं एक्टिंग के बारे में। siddharth randeria एज यूजुअल अपनी एक्टिंग में बहुत बढ़िया और बेहतरीन लगे हैं। उनकी प्रेजेंस स्क्रीन पर हमें महसूस होती है और जब जब भी वो स्क्रीन पर आते हैं हम खुश हो जाते हैं। उसके साथ साथ raunaq kamdar, vyoma nandi ने भी अपने किरदार को बखूबी और अच्छी तरह से निभाया है। उनकी प्रेजेंस भी हमें स्क्रीन पर बहुत अच्छी और बढ़िया लगती है। उसी के साथ साथ मल्हार राठौड़, शिवम पारेख, रागी जानी और कल्पेश पटेल ने भी अपने सपोर्टिंग रोल को बहुत बढ़िया और अच्छी तरह से निभाया है। और स्पेशली रागी जानी एक बहुत ही अच्छे और बढ़िया कॉमिक टाइमिंग वाले कैरेक्टर है, इस बात में कोई दो राय नहीं है। निसर्ग वैद्य जो इस फिल्म के डायरेक्टर है, उन्होंने इस फिल्म में बखूबी और अच्छा काम किया है। हालांकि कुछ जगह पर आपको स्टोरी खिंची हुई लग सकती है, पर फिर भी इतना तो चलता है। ओवरऑल बात करूँ तो hurry om hurry एक फैमिली एंटरटेनर के साथ-साथ आपके जीवन में एक नया दृष्टिकोण देने वाली भी मूवी है, तो इसको आपको अपनी फैमिली के साथ ज़रूर एंजॉय करना चाहिए। मैं इस मूवी को दूंगा 4 आउट ऑफ 5 स्टार। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताइए। मैं आपके लिए बॉलीवुड की और हॉलीवुड की ऐसी नई-नई अपडेट्स लाता रहूँगा। मिलता हूँ मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।